आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आपको पता ही है कि हम जीएस पेपर वन हिस्ट्री को कवर कर रहे हैं। इससे पहले हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन देख लिया, प्री हिस्टोरिक पीरियड देख लिया। पिछले चैप्टर में हमने मेंस के सवालों को कुछ डिस्कस किया था, डिस्ट्रीब्यूशन को डिस्कस किया था कि कैसे पेपर में हिस्ट्री से रिलेटेड मेंस के सवाल आते हैं। vedic period से भी ज्यादा नहीं आते हैं। अभी 2013 से लेकर अभी तक ज्यादा एक एक का तो कई सवाल आए होंगे, लेकिन ना रिलेटेड सवाल जरूर आते हैं। तो हम vedic period की बात करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये चैनल पे भी अपलोड होगा, तो UPSC का कोर्स आप अवेल कर सकते हैं। 11 सितंबर से मैं previous year question papers discuss करने वाला हूं, क्योंकि 10 अक्टूबर को अब एग्जाम आने वाला है UPSC का। तो जब से पैटर्न चेंज हुआ है 2014 से 2020 तक मैं सारे पेपर्स डिस्कस करूंगा, तो बहुत मजा आएगा। तो आप कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, कोर्सेज को अभी अवेल करें। तो Vedic period, Indus valley civilization के बाद वाला पीरियड vedic period. पिछली बार हमने देखा था कि इंडस वैली सिविलाइजेशन क्यों डिक्लाइन हुआ, कॉजेस क्या थे। अब देखिए, ऋग्वेद में ये एडवेंट ऑफ आर्यंस जो हैं भारत में 1500 बीसी में आए। It actually mark the beginning of Rigvedic period, 1500 से 1000। हम लोग किताब के हिसाब से चलेंगे तो vedic period की अगर बात करें तो इसमें दो है। एक है हमारा early Vedic period, early Vedic period हमारा 1500 से 1000 बीसी तक है। दूसरा है हमारा लेटर vedic period, बाद वाला, पेंटेड ग्रे वेयर फेज जिस भी जिसको बोला जाता है, यह 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी तक है। लेटर vedic period में ही दिक्कत हुई। लेटर vedic period में सोसाइटी चेंज होने लगी, social life, political structure, social life, economic condition, religion सब चेंज होने लगे। देखिए, vedic period में अगर शुरुआत में बात करें तो शुरुआत में ऐसा कोई मतलब ठीक ठाक था, सब कुछ सही था, लेकिन लेटर vedic period में हम देखते हैं कि वर्ण आ गए, कास्ट का डिवीजन हो गया, और वहां से ही फिर प्रॉब्लम, अब सोशल लाइफ भी वहां पे चेंज हुई, रिलीजन भी आ गया, इकोनॉमिक कंडीशन में सब कुछ चेंज होने लगा। ठीक है, तो ये चीज है। अब ये आर्यन इन्वेजन थ्योरी, अब इसमें भी डाउट है कि आर्यंस आए नहीं आए। पहले अब जैसे मैक्स म्यूलर हो गए, बाकी कुछ कहते हैं हाँ बिल्कुल आर्यंस आए, लेकिन कुछ कहते हैं बिल्कुल नहीं आर्यंस, आर्यंस तो भाई आर्य का मतलब होता है नोबेल पीपल, और ये वेदों में लिया गया है, तो आर्यंस बाहर से आए नहीं। तो लेटर vedic period, अब देखिए आर्यन मतलब होता है हाई बर्थ, नोबेल बर्थ, और ये, ये जो वर्ड है आर्यन, आर्य, आर्य कुल में जन्म हुआ, ये हमको वेदों में भी देखने को मिलता है। जो इंडो आर्यन लैंग्वेज बोलते थे, लिंग्विस्टिक बेसिस पे हम ये आइडेंटिफाई करते हैं। अब सवाल यही है कि आर्यंस कौन थे, क्या ये बाहर से आए? जैसे आर्यन इन्वेजन थ्योरी की आर्यंस आए, यूरोप से आए, इधर, अ, रशिया से आए, और इन्होंने भारत को इन्वेड किया और उसके बाद फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन के डिक्लाइन का ये पार्ट बने। लेकिन कुछ लोग नहीं भाई, आर्यंस यहां के ही लोगों को बोला जाता था। ये काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल है, तो हम इसमें फिलहाल नहीं जाएंगे, डिबेट है, सबके व्यूज आपको रखने। बाद में ये स्टेपेज में रहते थे, मतलब वही सेंट्रल एशिया में रहते थे और इंडो यूरोपियन लैंग्वेज बोलते थे, और उसके बाद इन्होंने भारत की तरफ रुख किया, क्योंकि हमको कुछ वर्ड्स जो है वो कॉमन मिलते हैं, हमको संस्कृत और यूरोपियन लैंग्वेज में सिमिलैरिटीज मिलती है। अरे तो ये भी तो हो सकता है ना कि यहाँ से लोग सीख के गए हों, बिल्कुल सही बात है, यहाँ से लोग सीख के गए हों, और ऐसा होता ही था। कितने लोग यहाँ पे ट्रेड करने के लिए आते थे। तो अर्लीस्ट लाइफ जो है वो आर्यंस की, ये पास्टोरल एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चरल थी। हालांकि एग्रीकल्चरल जो है वो सेकेंडरी ऑक्यूपेशन था, पास्टोरलिस्ट थे ये, चरवाहे थे ये। सोसाइटी जो थी वो मेल डोमिनेटेड थी। बहुत सारे जानवरों को ये डोमेस्टिकेट करते थे, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट था हॉर्स। अब पहले डॉग का डोमेस्टिफिकेशन हुआ, डोमेस्टिकेशन हुआ, डॉग को डोमेस्टिकेट किया जाता था, सबसे पहला एनिमल था। फिर उसके बाद शीप, गोट ये आए, और जब हॉर्स को, घोड़ों को डोमेस्टिकेट किया जाने लगा तब चीजें बदल गई, क्योंकि घोड़े ही वॉर के लिए यूज होते थे भाई। उस समय प्लेन, ट्रेन नहीं था, उस समय घोड़ों के, घोड़ों पे बैठ के आप जाते थे, दूर दूर तक आप जाते थे, दूरी तय करते थे। तो लगभग आज से ढाई हजार साल पहले हम ये देखते हैं कि domestication of horse began Black Sea, Ural mountain area में ये शुरू हुआ। अब इसी वजह से लोग दूर दूर तक जाने लगे, ये चीज। अब यहां पे जब आर्यंस आए, ऐसा बोला गया कि ये पेट्रीलिनियर फैमिली सिस्टम लेके आए, ये स्काई गॉड्स, ये भगवानों की पूजा करते थे, आसमानी भगवानों की पूजा करते थे। कुछ ने यूरोप को इन्वेड किया, कुछ यहां पे आ गए, कुछ एनाटोलिया में चले गए, हिटिटिटीज। तो ये सब, तो बेसिकली ये सब किया धरा जो है वो आर्यंस का ही है। बोगास कोई इंस्क्रिप्शन जो कि आज से साढ़े तीन हजार साल पुराना है, वो peace treaty between Hittites and Mauryan rulers के बीच में बताता है। एक और ग्रुप ऑफ आर्यन भारत आया, मतलब एक ग्रुप भारत आया और एक ग्रुप ईरान चला गया। अब ये लैंग्वेज में देखिए, लैंग्वेज में जो सिमिलैरिटीज है ना वो बहुत कुछ बताती है। अगर एक भाषा, जब भाषा को स्टडी करते हैं तो अगर मान लीजिए कुछ यहां पे बोला जाता था और कुछ वहां पे बोला जाता था, तो दोनों शब्द सिमिलर हैं, सेम सेम है, तो ये हाँ रिलेशन तो था। तो जेंड एवेस्टे में जो ओल्ड पर्शियन है, इसमें जो लैंग्वेज हमको देखने को मिलती है वो ऋग्वेद से काफी ज्यादा सिमिलर है। भाई vedic period है ना, तो चारों वेद यहां पे लिखे गए। साथ ही साथ वैदिक कल्चर जो एंशिएंट आर्यन कल्चर है ईरान का, काफी सिमिलैरिटीज देखने को मिलती है। तभी इंडो ईरानियन कल्चर नाम आया ना, इंडिया और ईरान का कल्चर, भाई हमारे ईरान से कल्चरल टाइज है। आज अमेरिका बोलता है ईरान से अपने रिश्ते तोड़ दो, कैसे तोड़ दें, कल्चरली हम उससे रिलेटेड है। तो माइग्रेंट जो आए, जो आर्यन थ्योरी की अगर बात करें, जो माइग्रेंट्स आए उनको आर्यंस बोला गया, ठीक है। हालांकि वही है कि ये तो, ये जो थ्योरी है वो पूरी ब्रिटिश है, मतलब उधर से भी अब कुछ स्कॉलर्स भी भारत में इसका साथ देते हैं। पर्सनली मैं मानूं, हालांकि याद रखिएगा मेंस आंसर राइटिंग में आपको एक पक्ष नहीं, आपको दोनों पक्ष देने हैं, आपको थ्योरी डिबेटेबल है तो आपको दोनों बताना है, है ना। तो ये चीज है।
अब उसके बाद 1500 बीसी में आर्यंस जो है they have appeared in India. 1500 BC आज से साढ़े तीन हजार साल पहले आर्यंस भारत आए। अब उनको आर्कियोलॉजिकल ट्रेसेस मिलते हैं, एक्सेस, ब्रॉन्ज, स्वॉर्ड्स, ये सब हमको देखने को मिलता है जो कि नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में डिस्कवर हुआ। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलता है हॉर्स का। पाकिस्तान में घोड़ों को दफनाया जाता था, जहां पे अर्लीस्ट इंडो आर्यंस पहली बार आए वहां पे रहते थे। ज्योग्राफिकल एरिया जो है वो eastern Afghanistan, north west frontier province यहां पे था, कवर्ड, इट ऑल कवर्ड। अफगानिस्तान जो था वो इंडो आर्यंस ऑक्यूपाई करते थे। ईरानियन आर्यंस ने भी इसको कुछ टाइम पहले, कुछ टाइम तक ऑक्यूपाई किया हुआ था। अब आर्यन इन्वेजन थ्योरी वैसे अब ज्यादा ये मानता नहीं है कोई, ठीक है। आर्यन इन्वेजन थ्योरी को अब डिफरेंट डिफरेंट थ्योरी से रिप्लेस किया गया, क्योंकि भाई जैसा कि मैंने बताया कि वेदों में भी आर्यंस, अब ऐसा कैसे हो सकता है वेदों में भी आर्यंस दिखता है। आर्यंस मतलब है कि एक नोबेलिटी, आप हाई क्लास हो। अब वो हाई क्लास जरूरी थोड़ी ना कि उधर से, नहीं नहीं, भारत में भी थे। अब यहां पे बोलते हैं कि जो हमारी एंसेस्ट्री है साउथ इंडियन है, साउथ से लोग ऊपर है, द्रविडियन कल्चर। तो किसी ने भारत को इन्वेड नहीं किया। हां, माइग्रेशन हुआ, साउथ से नॉर्थ में लोग गए, इधर से लोग आए, तो माइग्रेशन हर जगह होता है। पूरा का पूरा अमेरिका माइग्रेंट्स ने बताया, बनाया है। तो वो इस समय 1500 बीसी के अराउंड वेव आई, माइग्रेंट्स की वेव आई, समझ रहे हो। तो आर्यन इन्वेजन की, आर्यन आए, उन्होंने सब तहस नहस कर दिया। अब ये स्पेस को इतना नहीं माना जाता है। अब हम बात करते हैं vedic age की ज्योग्राफी। ज्योग्राफी और हिस्ट्री, ज्योग्राफी से हिस्ट्री, इकोनॉमी, पॉलिटी सब रिलेटेड है। तो सबसे ओल्डेस्ट टेक्स्ट है हमारा ऋग्वेद। ऋग्वेद हमको ज्योग्राफी के बारे में बताता है कि अर्ली vedic period में ज्योग्राफी कैसी थी। आर्यंस जो थे उनको अच्छी खासी नॉलेज थी इंडस वैली की। उस समय Sapta Sindhu, land of the seven river बोला जाता था इंडस वैली को, सप्त सिंधु। सिंधु को मिला के पांच नदियां और बहती है, तो Sapta Sindhu, land of the seven river, Sindhu Rigveda में मेंशन्ड है। साथ ही साथ स्वात, जिसको सुवस्तु, काबुल, कुभ, क्रुमु, कुर्रम, गोमती, गोमल, ये सारी नदियां भी हमको ऋग्वेद में देखने को मिलती हैं। कहने का मतलब है कि वेदों में ज्योग्राफी भी बताई गई है कि उस समय भारत, मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन में लोग कैसे रहते थे, कितनी नदियां थी, माउंटेन्स के भी बारे में, everything is mentioned in Rigveda. हजार हजार चौबीस हिम्स है ना, ये आप देख सकते हो, ठीक है। वितस्ता, असिकनी, पुरुषनी, शुतुद्री, सिंधु, ये पांच इसमें डिवाइडेड है। तो ये सब हमको देखने को मिलता है।
अर्ली vedic period, ये आप देख सकते हो येलो में, ये ऋग्वैदिक ट्राइब्स हैं। उस समय सब ट्राइबल था, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी लोग रहते थे, इक्वालिटी थी, लेकिन अब यहां पर जन और राजन का उदय होगा। अब इंडस की बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज थी, जैसे आज सतलज, उस समय इसको सुतुद्री बोला जाता था, बीस को विपासा, पुरुषनी को रावी, असिकनी को चेनब, वितासा को झेलम, और सारस्वती सबसे बड़ी सारस्वती उस समय की ऋग्वेद में सारस्वती नदी का मेंशन है, लेकिन फिर क्लाइमेट चेंज हुआ और सारस्वती नदी सूख गई। सारस्वती गंगा से भी दस गुनी चौड़ी थी, बहुत बड़ी, और बाद में इसको फिर सारस्वती को फाइंड किया गया, आर्कियोलॉजिस्ट ने फाइंड किया। सरस्वती को नदी तर्ण के नाम से जाना जाता था, best of the rivers in Rigveda. अभी इस समय हरियाणा में घाघरा और हाकरा, घाघर और हाकरा चैनल जो है वहां से इसको आइडेंटिफाई किया जाता है। पूरा हरियाणा और राजस्थान में हमको देखने को मिला है, सूखी नदी के ट्रेसेस देखने को मिलते हैं। ये चीज यमुना तीन बार मेंशन्ड है, गंगा एक बार मेंशन्ड है ऋग्वेद में। ऋग्वेद समुद्र को भी मेंशन करता है। ये जो टर्म है समुद्र, कलेक्शन ऑफ वाटर, समुद्र मतलब कलेक्शन ऑफ वाटर, सिर्फ समुद्र सी को नहीं, लार्ज वाटर बॉडीज को नहीं, कलेक्शन ऑफ वाटर्स को, पानी के समूह को समुद्र बोला गया है, क्योंकि ऋग्वेद में हमको समुद्र देखने को नहीं मिलता। ऋग्वेद लोगों को, जो ऋग्वैदिक पीपल थे, उनको स्नो माउंटेन्स की भी नॉलेज थी। हिमवंत, हिम मतलब स्नो, वंत माउंटेन, हिमवंत, तो हिमालय के पास हिमालय की भी नॉलेज थी भाई, स्नो वहीं तो आएगा और कहां आएगा। मजुवंत, जहां से इनको सोम मिलता था, वही शराब, उसकी भी नॉलेज थी। अब ये बताते हैं सोम रस, शराब जो है, नशे वाली, नशे वाला फ्लूइड, नशे वाला लिक्विड, ये भगवान का ड्रिंक है, देवी देवता इसको ड्रिंक करते हैं। तो और ऋग्वेद जो थे, ऋग्वैदिक पीपल को they had knowledge of eastern Afghanistan, Punjab, तो ज्योग्राफी हमको यहां पे पूरी की पूरी देखने को मिलती है। फिर आता है हमारा लेटर vedic period, climate change हुआ, वेदर चेंज हुआ, तो मतलब इस पीरियड में जो आर्यंस हैं वो ईस्टर्न एरियाज में गए, थोड़ा और ईस्टर्न जो है वो शिफ्ट हुए लेटर vedic period में। अब भगवान हमको देखने को मिलता है, फायर गॉड अग्नि का नाम हमको देखने को मिलता है। इनकी हेल्प से दे मूव ईस्टवर्ड, और जब गंडक रिवर आई वहां रुके ये, eastern bank of the Gandak, Gandak river को क्रॉस किया, और गंडक रिवर को उस एरिया को विदेहा बोलते थे।
तो ये चीज है। अब उसके बाद आर्यंस को अच्छी खासी नॉलेज थी फायर और आयरन की। Then they expanded into the western Uttar Pradesh, Bihar और बंगाल, यानी कि अब नॉर्थ वाले एरिया में, अभी तो अर्ली vedic period में तो हम देखते हैं कि ये पाकिस्तान तक ये कन्फाइंड थे, है ना, लेकिन जब जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा तो ये पूरा इस एरिया में यहां तक पूरा फैल गई है, ये शिफ्ट होते गए, ईस्ट वर्ड ही शिफ्ट होते गए। भाई गंडक नदी आपको बिहार में ही तो मिलेगी, ये चीज। तो अब हम ये देखते हैं जब ये एक्सपैंड हुए तब वी सी दी डिवीजन, हमको जन देखने को मिलता है, units of the tribal people. अब ये पहले इधर गए, अब ये different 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 units में डिवाइड हुए, जिनको जन बोला गया। अब इन जन को रीड, लीड करेगा राजन, ठीक है। अब जहां पे इन्होंने पैर रखा वो हो गया जनपद, जहां पे जन लोगों ने पैर रखा पद वो हो गया जनपद, यानी कि वो, वो टेरिटरी जो कि अंडर ट्राइबल पीपल थी लेटर vedic period में। तो लेटर vedic period में ही जन और जनपद आया, समझे। फिर उसके बाद आर्यंस ने अब समुद्र की भी नॉलेज ली, क्योंकि भाई ये बंगाल गए, बे ऑफ बंगाल, इधर अरेबियन सी, अब इनको समुद्र के बारे में भी नॉलेज हुई, नर्मदा रिवर के बारे में भी नॉलेज हुई। सेंट्रल इंडिया गए तो नर्मदा नदी बहती थी, विंध्यन माउंटेन्स के बारे में नॉलेज हुई। ऐत्रेय ब्राह्मण जो कि लेटर vedic period का ही एक टेक्स्ट है, वो देश को पांच पार्ट्स में डिवाइड करता है, north, east, west, south and central parts. Political structure कैसा था ये तो ज्योग्राफी देख ली। अर्ली vedic period की बात करें तो इसमें दो तरीके की कॉन्फ्लिक्ट्स हमको देखने को मिलती है, ठीक है। तो याद रखिएगा जब आप नोट्स बनाएं तो इसमें सबसे पहले लेटर vedic period इसको समराइज कर लेते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट लेटर vedic period ये जो ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी बताने की कोशिश की गई है। तो इसमें लेटर vedic period की आप डेट लिख लीजिएगा, है ना। सप्त सिंधु बोला जाता है। आर्यन इन्वेजन थ्योरी के बारे में थोड़ा सा और क्यों इसको डिस्कार्ड किया गया वो भी ज्यादा नहीं, छोटी छोटी लाइन याद रखिएगा। नोट्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के लिए होते हैं, ठीक है। देन ऋग्वेद में क्या क्या मेंशन है, ज्योग्राफी के बारे में क्या क्या बताता है, नीचे ऋग्वेद लिखिए, ऊपर ज्योग्राफी लिखिए, ऐसे खूब सारे एरो निकालिए और लिखना शुरू करिए कि ज्योग्राफी के बारे में क्या बताता है, समुद्र के बारे में नो नॉलेज, ठीक है। They had the knowledge of snow mountain, snow mountain के बारे में, हिमवंत के बारे में नॉलेज।
सोमरस के बारे में नॉलेज, सोम एक और एरो निकाली, was the drink of God. इस तरीके से आपको नोट मेकिंग करनी है। देन सरस्वती रिवर के बारे में आप जरूर लिखिएगा, ये अपनी आंसर राइटिंग में, हालांकि सवाल पूछा नहीं जाएगा, इस बार भी कम ही है, मतलब मुश्किल ही है, हालांकि इंडस वैली सिविलाइजेशन से सवाल आ सकता है, है ना, तो, आ, सवाल नहीं, लेकिन फिर भी अगर Ancient History से कोई भी सवाल आता है तो आप सरस्वती रिवर को आप मेंशन करेंगे, अगर मेंशन करने लायक हुआ तो ये। तो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में अब आपको यहां पे ध्यान देने की जरूरत है। तो आर्यंस जो है वहां पे दो तरीके की कॉन्फ्लिक्ट हमको देखने को मिलती है। सबसे पहले तो प्री आर्यन से, जो आर्यन से पहले, और एक दूसरे से भी ये लड़ रहे थे। ओके, तो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में conflict with pre Aryans and themselves, notes बन गए आपके। अब याद रखिएगा कि ये जो ऋग्वैदिक पीरियड थे इंडिजीनियस इनहैबिटेंट्स के साथ ही कॉन्फ्लिक्ट में थे। इनको बोला जाता था दास, दासास, दास यूज एटसेट्रा। ठीक है, अब दास जो थे ये एंशिएंट ईरानियन लिटरेचर में भी हमको देखने को मिलते हैं। ऋग्वेद जो है वो जो चीफ था दीवोदास का, संभार, उसकी हार भी मेंशन करता है। वो भारत क्लैन को बिलोंग करता था। क्लैन वही, अब डिफरेंट भाई जैसे जैसे ईस्ट गए वैसे वैसे ये क्लैंस में डेवलप हुए ना। तो सबसे पहले vedic period इनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसा था, ये कॉन्फ्लिक्ट में रहते थे खुद से और दूसरों से भी। और हमको दास भी देखने को मिलते हैं। दास कौन थे? इंडिजीनियस हैबिटेंट्स, इनहैबिटेंट्स। तो आप लिख सकते हैं नीचे, आप लिख दीजिएगा ऐसे पॉइंट बना के, दास इंडिजीनियस इनहैबिटेंट्स, राइट। और ऋग्वेद जो है it actually mention the defeat of Sambara, ये चीफ था दिवोदास का जो कि भारत क्लैन को बिलोंग करता था। तो पॉलिटिकल सिस्टम अगर आप बात करें तो ये आपको लिखना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हालांकि आप याद भी कर सकते हो कि विलेज को, गांव को ग्राम, आज भी ग्राम बोला जाता ना, तो ग्रामिणी, तो विलेज का जो हेड होता था इसको बोला जाता था ग्रामिणी, ग्राम से आया ग्रामिणी, ठीक। ग्रुप ऑफ विलेज इसको बोला था विश, गांव जो है वो कंबाइन होते थे, इसको बोला जाता था विश, और जो विलेज का हेड था इसको बोला जाता था विशपति, ठीक है। अब उसके बाद यही ग्रुप ऑफ विलेजेस विश ज्वाइन करते थे, दे फॉर्म्ड जन, लोग। अब यही जो जन है they settled in specific region, इसी को ही कहते थे जनपद, यानी कि ग्रुप ऑफ विलेजेस को बोला जाता था विश। और यही विश ज्वाइन करते थे, ये जॉइन बहुत सारे विश आते थे, दैट वर नोन एज जनपद।
ठीक है, अब ये जो हेड ऑफ द जन होता था ये होता था राजन, जिसको राजा बोला जाता था। तो अब यहाँ पे राजा आ गया, किंग आ गया। अब मेन ड्यूटी क्या होती थी, यानी कि इनका एक लीडर होता था, लोगों को बचाएँ, टैक्स कलेक्ट करें, एडमिनिस्ट्रेशन। अब बचाएँ किससे, खुद से भी ये आपस में भिड़े रहते थे, क्लैंस आपस में भिड़ी रहती थी, और बाहरी भी हमला ना हो जाए, समझे। तो ये इनका पॉलिटिकल सिस्टम था। तो ये जो दास्यूज हैं in the Rigveda, they represents original inhabitants of the country, यानी कि आर्यंस माइग्रेट हुए लेकिन ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स कौन थे, दास्यूज। अब ये भी बताया गया है कि जो आर्यन चीफ था वो काफी सॉफ्ट था टुवर्ड्स दास, दास के लिए काफी ज्यादा सॉफ्ट था, लेकिन दास्यूस के लिए काफी हॉस्टाइल था। तो यानी कि जो आर्यंस थे, आर्यंस दास अच्छा था, सॉफ्ट, लेकिन जो यहाँ के ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थे उनसे लड़ाई करता था। तो दास हत्या, दासयु हत्या ऋग्वेद में लगातार मेंशन्ड है। ठीक है, तो ये चीज है। ऋग्वेद में इंद्र को पुरंधर बोला जाता है, यानी कि he was actually the breaker of forts, किला, किले को जो खत्म करता था पुरंधर, है ना। हालाँकि अभी तक फोर्ट्स को आइडेंटिफाई नहीं किया गया है। सबसे पहली बैटल जो हमको ऋग्वेद में, या जिसके बारे में अकाउंट्स तो नहीं मिलता लेकिन हाँ मेंशन है, वो है दस राजन war, battle of ten kings. दस यानी कि दस मतलब टेन, राजन मतलब राजा, दस राजाओं की war on the banks of river Parushni, Ravi river. इसमें बैटल जो सुदास था, son of Divodas and the Bharat king of Tristu family, ये एक दूसरे से लड़े। याद रखिएगा, दस राजन वॉर पे मैंने पूरा लेक्चर लिया, आप जरूर देखिएगा। दस ट्राइब्स के बीच में ये बेसिकली वॉर था, जिसमें पाँच आर्यंस थे और पाँच नॉन आर्यंस थे। इन लोगों के बीच में वॉर हुई है। और इसमें जो, इस बैटल में जो पुरुकुत्स थे वो लीडर था, leader of the ten tribes, he was killed. अब ये बैटल हुई क्यों? इट हैपेंड बिकॉज, देखिए इसमें ज्यादा हमको पता नहीं चलता है, लेकिन इस बैटल के बारे में जो भी मेंशन है वही हम बता सकते हैं। रिकॉर्ड्स खाली हमको इस पर वेदों में ही देखने को मिलते हैं। तो बैटल ये क्यों हुई? क्योंकि डिस्प्यूट बिटवीन वशिष्ठ, वशिष्ठ कौन था? ये भारत का प्रीस्ट था, यानी कि आप देखिए रामायण का भी रेफरेंस यहां पे आपको देखने को मिलता है। ठीक है, he was actually the priest of Bharatas and Vishwamitra. मैं आपको थोड़ा सा भारतास और विश्वामित्र के बारे में आपको बता देता हूं। ये बेसिकली क्लैंस थी। भारता ट्राइब जो थी ये ऋग्वेद में हमको मेंशन्ड है, ठीक है। और ये आप समझिए ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्राइब थी। ये रिवर रावी के बगल में रहते थे।
और बैटल ऑफ टेन किंग्स में भारताज ने पार्ट लिया था and they were basically on the winning side. तो भारत का जो चीफ था वो था सुदास, और भारताज ये जो रूलर थे they were settled in Kurukshetra area, इसी कुरुक्षेत्र एरिया में ये सेटल हुए। और महाभारत में हमको देखने को मिलता है जो एंसेस्टर ऑफ कुरूस हैं, कुरूस के जो एंसेस्टर हैं वही भारता हैं। यानी कि भारत मतलब बाद में जितने कुरूस आएंगे ना, कुरुवंश, पांडव और ये, ये सब भारतास इनके पूर्वज हैं। तो बेसिकली महाभारत का रेफरेंस यहां पे आपको देखने को मिलता है और विश्वामित्र का भी आपको देखने को मिलता है। विश्वामित्र कौन थे? संत, सेज, ऋषि विश्वामित्र। ऋग्मत, ऋग्वेद में भी देखने को मिलता है। तीसरा मंडल इन्होंने ही लिखा, ये चीज है। तो ये डिस्प्यूट था बिटवीन वशिष्ठ जो कि भारत के प्रीस्ट थे और विश्वामित्र जो टेन ट्राइब्स को सपोर्ट करते थे। एक और इशू था कि पुरुषनी का पानी कैसे बांटा जाए, है ना। बट इसमें सुदास जो हैं उन्होंने वही तीन नॉन आर्यन ट्राइब्स को हरा दिया, लेड बाय किंग भेद। अल्टीमेटली इसमें जो विनर थे ही वॉज भारतास। अब जो ट्राइबल की, ये तो चलिए बैटल ऑफ टेन किंग्स के बारे में था, जो ट्राइबल चीफ था उसको राजन बोला जाता था। तो ये आप जरूर अच्छे से लिखिएगा कि जो जन थे वो लोग, ठीक है, मतलब ग्राम, गांव जो था, गांव जो था उसको बोला जाता विश, कलेक्शन ऑफ, वो विश जो थे साथ में आते थे वो जन, और जन का लीडर होता था राजन। यही सेंटर था, यही राजा था, और राजा को गोप चानस से बोला जाता था, यानी कि प्रोटेक्टर ऑफ द ट्राइब और उनके कैटल, क्योंकि उस समय जो असली धन था वो कैटल ही था। अब राजा के साथ होता था पंडित, जिसको पुरोहित बोला जाता था, सेनानी मतलब उसकी सेना का मतलब सेनापति, एंड अ ग्रामीणी जो कि विलेज का हेड होता था। तो शुरुआत में जो ग्रामीणी था वो तो खाली एक स्मॉल ट्राइबल यूनिट का ही हेड था, लेकिन जैसे जैसे यूनिट सेटल हुआ वो विलेज का सेट हुआ, विलेज का हेड हुआ, ठीक है। और धीमे धीमे ही वॉज व्रजापति। व्रजापति मतलब जो पास्चर लैंड था ना उसका हेड। तो ऐसे ग्रामीणी का एवोल्यूशन हुआ। साथ ही साथ राजा जासूस भी छोड़ता था, अनसोशल एक्टिविटीज तो नहीं होती हैं क्योंकि उस समय कोई डेफिनेट ब्यूरोक्रेटिक सेटअप नहीं था। राजा के पास उस समय क्योंकि इतने युद्ध होते नहीं थे तो उसकी स्टैंडिंग आर्मी नहीं थी। लेकिन हां, अगर मान लीजिए युद्ध होता था या उसको अपनी ट्राइब्स को बचाना पड़ता था तो वो फिर जो उसके यहाँ काम कर रहे होते थे उन्हीं को ही बुला लेता था। खेती करे तो तुम ही आके लड़ो। अब मिलिट्री फंक्शंस होते थे वो कौन, डिफरेंट ट्राइबल ग्रुप जैसे व्रत, गण, ग्राम, सर्द, यही परफॉर्म करते थे।
ये चीज। अब इसमें जो ट्राइब असेंबल्स हैं उनको विधाता, सभा, समिति, गण, यानी कि जब जहां पे ट्राइब्स मिलती थी, जब सारी ट्राइब्स आती थी, जैसे वॉर होने वाला है, सारी ट्राइब्स आई डिफरेंट डिफरेंट मिली, तो उनको विधाता, सभा, समिति या गण बोला जाता था। यह ऋग्वेद में मेंशन्ड है। विधाता वो असेंबली होती थी जहां पे हर कोई आता था और ओल्डेस्ट है ये, सबसे पहले विधाता ही होता था, विधाता, उसके बाद फिर सभा और समिति आई। ये जो असेंबलीज थी, जैसे मिलिट्री या रिलीजियस फंक्शंस होते थे, कोई भी अगर इंपॉर्टेंट काम होता था तो इन समिति को बुलाया जाता था, यानी कि डेमोक्रेसी तो थी। और समझिए इतनी इक्वालिटी थी कि औरतें भी इन समिति को, इन सभाओं को अटेंड करती थी। ये चीज, कोई भी डिविनिटी का कंसेप्ट नहीं था, कोई भी डिविनिटी की राजा डिवाइन है ऐसा नहीं, राजा खाली ट्राइब्स को प्रोटेक्ट करता था। लेकिन हां, सेमी डिवाइन यहां पे हमको देखने को मिलता है। कुछ हद तक राजा को ताकत थी, मतलब लोग उसको पूजते थे, लेकिन भगवान की उपाधि अभी तक नहीं मिली है। भगवान तो वैदिक गॉड्स अलग हैं, वो तो इंद्र, वरुण वो हैं, नेचर बेसिकली। तब लेटर vedic period, अब वही आर्यंस ने एक्सपैंड किया, पंजाब गए, फिर उसके बाद यूपी गए, ये गंगा, गंगा, गंगा यमुना दुआब, फिर जन जो थे they were transformed into जनपद्स, टेरिटोरियल किंगडम जो है वो हमको लेटर vedic period में देखने को मिलते हैं। भारत और पुरु ये दो मेजर ट्राइब्स थे। अब ये दो कंबाइन हुए और फिर कुरु बना। यहां पे भारत और पुरु यही कंबाइन होकर कुरु बनाते हैं, कुरुवंश। कुरु अपर गंगा यमुना दुआब में सेटल हुए। इनकी कैपिटल थी Hastinapur on the banks of Ganga और Indraprastha on the bank of Yamuna. और हस्तिनापुर के लिए ही आपको पता है पूरी की पूरी महाभारत लड़ी गई। तो अब आप हिस्ट्री रिलेट करके कर पा रहे होंगे, इसीलिए महाभारत हमारा इतिहास है। अब लैंड ऑफ द कुरु को ही बोला जाता था कुरुक्षेत्र। अब यही कुरुक्षेत्र, क्षेत्र मतलब लैंड एरिया, बहुत बड़ा एरिया, कुरु मतलब कुरुओं का, कुरुवंश का एरिया। अब यही कुरुवंश पहले कौन थे? भारत और पुरुष कंबाइन हुए तो बने। देखिए भारत जो है उसने दस राजन वॉर जीती और वहां पे मतलब भारत का, भारत क्लैन का जो राजा था, इधर पुरु था, दोनों कंबाइन हुए कुरु बना। और यही कुरुक्षेत्र का जो एरिया है बड़ा इंपॉर्टेंट रहा, जो कि आज हरियाणा में है। तो कौरव और पांडव दोनों ही they belong to Kuru clan, जमीन के लिए ये लड़ाई हुई और whole of the Kuru clan was wind out. तो ये तो खैर महाभारत की स्टोरी आपको पता ही है। अब इसी में आता आपका पांचाल जनपद, जिसकी नॉर्दर्न कैपिटल थी अचिछत्र, सदर्न कैपिटल थी काम्पिल्य, कोशाल जनपद जो कि पांचाल जनपद के ईस्ट था, विदेहा जनपद जो कि बिहार में आता था, बाकी काशी, मगध, अंग, सुरसेन, मत्स्य ये सब थे। ठीक है, राष्ट्र जो है वो टेरिटरी को बताता था। आज भी राष्ट्र बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो राष्ट्र जो है वो टेरिटरी को बताता था। अब राष्ट्र जो है ये लेटर vedic period में ही आया, इससे पहले राष्ट्र को हमको नोटेशन देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, अब यहाँ पे assemblies they lost power and importance, जो विधाता था वो कंप्लीटली डिसअपियर्ड। अब असेंबली नहीं होती, यानी कि अब यहाँ पे राजा का दबदबा ज्यादा हो रहा है। सभा और समिति, राजा यहाँ पे अब ज्यादा, देखिए जब सभा और जहाँ सभा और समिति आएगी, जहाँ असेंबली आएगी, इसका मतलब है कि रूल जो है वो लोगों के लिए है, क्योंकि सभा में कौन आएगा, जो लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जैसे आज पार्लियामेंट, विधानसभा है, लोकसभा है, हमको हमारे नेता रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी कि आज एक डेमोक्रेसी है, हमारी बात रखी जा रही है। लेकिन जहाँ पे सभा या समिति दूर जाएँगी, इसका मतलब राजा के पास पावर आती जा रही है, क्योंकि राजा हमेशा सभा समिति से दूर भागेगा, मेरी चलनी चाहिए। अब औरतों को परमिटेड नहीं थी, तो वही बता रहा कि लेटर vedic period में चीजें गड़बड़ होनी शुरू हो गई। यहाँ पे अब सभा समिति गई, औरतों का पर पहले औरतें सभा में आ सकती थी, बैठ सकती थी, अब पेट्रियार्की शुरू हो गई, नोबेल्स और ब्राह्मण्स आने लगे, वर्ण सिस्टम। हमको इलेक्शंस ऑफ द किंग्स देखने को मिलता है वैदिक टेक्स्ट में, क्या भाई राजा चुन के आए। अब राजा को प्रेजेंट्स मिलते थे, जिसको बाली बोला जाता था, बलि from the common people, विस किंगशिप, ठीक है। अब यहाँ पे हेरिडिटी का भी, अब मेरिटोक्रेसी गई, हेरिडिटी, राजा का बेटा राजा बनेगा, तो अगर कोई विश्वपति है या ग्रामीणी है तो उसका बेटा ही अगला ग्रामीणी बनेगा। अब रिचुअल्स होते थे, जैसे राजसुई सेक्रीफाइस, राजसुई यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ, ये सब होने लगे। वजह पे या, यानी कि चैरियट रेस, रथ की रेस लगाई जाती थी, ये भी होने लगी। ये चीज कलेक्शन, टैक्सेस भी अब कलेक्ट किए जाने लगे, ट्रिब्यूट्स भी दिए जाने लगे। ऑफिसर होता था संग्रह, संग्रहित्री, ये राजा को सोर्स ऑफ रेवेन्यू देता था। राजा को पता था कि पैसा चाहिए, तो उसने एक ऑफिसर को अपॉइंट किया। हर कोई ये करता है, आगे आने वाले किंगडम में सारे ऑफिसर्स होंगे, तो ये टैक्स कलेक्ट करता था, ठीक है। अब राजा जो है उसका एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन था। अब देखिए पहले ब्यूरोक्रेसी नहीं थी, अब लेटर vedic period में ब्यूरोक्रेसी भी आ गई, ऑफिशियल्स बढ़े, स्ट्रक्चर्ड ब्यूरोक्रेसी अभी भी हमको देखने को नहीं मिलती है। लोअर लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन जो था वो विलेज असेंबलीज करती थी, विलेज के जो चीफ होते थे वही देखते थे, और वो भी डोमिनेंट क्लैंस के, हर कोई नहीं, ठीक है। लेटर vedic period में भी राजा की हमको स्टैंडिंग आर्मी देखने को नहीं मिलती है। इसमें भी ट्राइब्स ही थी, जब भी वॉर होता था तो यही आते थे। ऐतरेय ब्राह्मण में हमको पाँच तरीके के स्टेट सिस्टम देखने को मिलते हैं, तो राज्य भोज, स्वराज्य, वैराज्य, साम्राज्य। तो राज्य, भोज्य, स्वराज्य, वैराज्य और साम्राज्य, ये पाँच तरीके के राज सिस्टम हमको देखने को मिलते हैं।
ठीक है, अब राज्य जो था वो राजा भोज बाई भोज, स्वराज बाई स्वराट, वैराज बाई विराट और साम्राज्य बाई सम्राट रूल करते थे। राज्य एक छोटा यूनिट था, राजा रूल करता था। उससे बड़ा भाज स्वराज मतलब स्वतंत्र यूनिट, और सबसे बड़ा साम्राज्य जो कि सम्राट होता था। ठीक, इकोनॉमिक लाइफ देख लेते हैं अर्ली vedic period की। देखिए ये पास्टोरल थे, इसमें एग्रीकल्चर ही मेन था। अब इसमें cow, sheep, goat, camel, bull, horse इन्हीं को ही डोमेस्टिकेट किया जाता था। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट गाय थी, गौधन, यही मेन वेल्थ थी। आदमी जो थे उनके पास अच्छी खासी वेल्थ होती थी, इनके पास कैटल होता था जिसको गोमत बोला जाता था। कितनी किसको वेल्थ है वो काउ के फॉर्म में दिखाया जाता था। उस समय करेंसी वरेंसी कुछ नहीं, इसीलिए गाय को वेदों में भी दिखाया गया, इसीलिए गाय इतनी पवित्र है। जिसके पास जितनी गाय वो उतना ज्यादा अमीर। दक्षिणा के तौर पे, टैक्स के तौर पे, सो है ना, वो सब यही कैटल या जमीन दी जाती थी। प्रीस्ट को भी दक्षिणा के तौर पे कैटल दी जाती थी। तो ये चीज है। कई बार गाय के लिए भी, छोटी छोटी चीजों के लिए, गाय के लिए, लैंड के लिए वॉर होता था। ज्यादातर जो वॉर्स हैं they were fought for the sake of cows, गाय के लिए ये जो लड़ाई है वो लड़ी गई है। तो agriculture was basically the main main occupation. अब यहाँ पे प्लॉ शेयर्स आने लगे। प्लॉ में आयरन भी था जिससे खेती बहुत बढ़िया होती थी। यूजुअली फार्मर जो है, किसान जो है, वो एक या दो क्रॉप उगाते थे साल में। बार्ले, वीट, कॉटन, मस्टर्ड था। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन धीमे धीमे बढ़ा। हॉर्सेस, काउज, डॉग्स भी दे हैव स्पेशल इंपॉर्टेंस। उसके बाद गुड ग्रेजिंग ग्राउंड्स, क्योंकि भाई देखिए कैटल था तो कैटल को चरने के लिए जगह चाहिए, तो गुड ग्रेजिंग ग्राउंड्स के लिए भी लड़ाई होती थी। प्रेयर्स भी होती थी कि भाई कैटल वेल्थ मिल जाए, भगवान हमको खूब सारी कैटल वेल्थ दे दो। बार्टर सिस्टम होता था। अर्ली vedic period में पास्टोरलिज्म जो थे वो दूसरा था, मतलब पहला था, एग्रीकल्चर दूसरा था। कल्टीवेटेड फील्ड्स को क्षेत्र बोला जाता था, ठीक है, प्लॉइंग को कृषि बोला जाता था और प्लॉ को लांगला या सिरा बोला जाता था। ये सारे वर्ड जो है ना अक्सर वन वर्ड में पूछे जाते हैं, तो ये याद रखिएगा। प्लॉ शेयर को फल बोला जाता था, ऐसे लिख लीजिए, एक सेंटर ऐसे एग्रीकल्चर बनाइए किसको क्या बोला जाता था, ऐसे एरो एरो निकाल के लिखिए ये चीज। अच्छा ये देख सकते हैं आप, सीता जो है वो wealth produced in a land, कितनी वेल्थ प्रोड्यूस हुई है उसको सीता बोला जाता था। ऋग्वेद जो है वो ploughed fields, stone pulley wheels, irrigation channels के बारे में भी हमको बताता है। कितना ज्यादा एक्साइटिंग है ये आपको बताता है। उस समय जिंदगी आज से साढ़े तीन हजार साल पहले जिंदगी कैसी थी, तीन हजार साढ़े तीन हजार साल पहले। ऋग्वेद एक फूड ग्रेन को मेंशन करता है जो है यव, जो कि बार्ले था।
लेकिन ऋग्वेद में it was common name for any food grain, हर एक फूड ग्रेन को याव बोला जाता था। कॉटन, राइस, वीट अब ऋग्वेद में हमको मेंशन नहीं है, जैसे लेटर vedic period में हमको ज्यादा देखने को नहीं मिलते हैं। अजाज जो है वो कॉमन मेटल था। अब ये एक तरीके से एलॉय था कॉपर और ब्रॉन्ज का, ठीक है, मतलब सॉरी अजाज जो है वो basically it use to refer to the copper और ब्रॉन्ज, या तो कॉपर था या ब्रॉन्ज था। आयरन को अजाज इंडिकेट नहीं करता था। हिरण्य है या हिरण्य को गोल्ड बोला जाता, हिरण्य कश्यप। सोना it is obtained from river sands, ये भी मेंशन है ऋग्वेद में। व्हील भी मेंशन है ऋग्वेद में। व्हील एक बड़ा नया डेवलपमेंट था, इससे हम पॉटरी बनाते थे, मेल्ट मेटल्स को स्मेल्ट करते थे, और जो मेटल स्मेल्टर्स थे उनको करमार बोला जाता था। ऋग्वेद ग्राम को भी मेंशन करता है जो एक फाइटिंग यूनिट है, कोई नगर को ऋग्वेद मेंशन नहीं करता है। तो ये सारे रेफरेंस, पुली व्हील्स, अच्छा ये तो बता ही दिया, ये सारे रेफरेंस जो है वो देता है। हरिउप्पा जो है it is mention as a pur fort, और ये हड़प्पा से आइडेंटिफाई करते हैं हम। ऋग्वैदिक आर्यन जो है वो कॉपर होर्ड्स जो है वो इस्तेमाल करते थे। ओसीपी ऑकर कलर्ड कलर्ड पॉटरी हमको देखने को मिलती है। ब्लैक और red ware type of pottery भी हमको देखने को मिलती है, यानी कि पॉटरी भी अब अलग-अलग कलर में आने लगी है। ऋग्वैदिक इकोनॉमी जो था वो एक प्री स्टेट इकोनॉमी थी, जिसमें अभी तक टैक्सेशन सिस्टम प्रॉपरली डेवलप नहीं हुआ था। बाली दिया जाता था वही कि राजा को, अ, एक कंट्रीब्यूशन, वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन दिया जाता था, बट ये टैक्स नहीं था। तो जो भी किंग एक्वायर करता था वो अपने सब्जेक्ट्स में बांट देता था, तो इसीलिए हमको बहुत वेल्थ डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलते हैं ये चीज। अब उसके बाद लोग आयरन का भी यूज करने लगे। अब आयरन एज आ गई, हजार बीसी से आयरन एज शुरू हो गई। अब आयरन शुरुआत में तो लेटर vedic period में शुरुआत में तो एज अ वेपन यूज होता था, लेकिन बाद में एग्रीकल्चर के लिए भी यूज हुआ, वॉर के लिए भी यूज हुआ। आयरन से बहुत कुछ हमने डेवलप किया। इसमें भी बहुत सारे क्रॉप्स हमको देखने को मिलते हैं लेटर vedic period में, rice, wheat, sugar cane, lentil, barley, millet, mustard. ये चीज राइस को व्रीहि और वीट को गोधुमा और बार्ले को यव, ये लेटर vedic period में ये हम मेंशन करते हैं। अथर्ववेद की बात करें तो एग्रीकल्चर सरप्लस के बारे में बताता है ये कि एग्रीकल्चर इतना अच्छा एग्रीकल्चर होता था कि बच जाता था। वीट, बार्ले, राइस जो है ये हमको बाद में लेटर vedic period में हमको देखने को मिलता है। लैंड डोनेशन के क्या हालात थे पता नहीं, उसका हमको रेफरेंस देखने को नहीं मिलता है। कैटल रियरिंग अभी भी लेटर vedic period में भी हजार, प्री vedic period पंद्रह, मतलब अर्ली vedic period पंद्रह सौ से हजार, हजार के बाद क्या हुआ, हजार बीसी में आज से तीन हजार साल पहले आयरन डेवलप हो गया। आयरन लोगों ने, अब जब आयरन आया ना तो और ज्यादा प्रॉस्पेरिटी आई, एग्रीकल्चर बढ़ेगा, वॉर्स भी बढ़ेंगे।
यहां पे जो लोग थे वो PWG painted grey ware phase, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, along with the use of iron, wattle and doab houses, rice and horses, इससे एसोसिएट करते थे। लेटर vedic period में जो लोहा है, आयरन है, उसको कृष्णहीज या ब्लैक मेटल बोला जाता था। अब बहुत सारे इंप्रूवमेंट हुए, आर्ट एंड क्राफ्ट में काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट हुए। आयरन आया तो आयरन को बनाने के लिए भी लोग चाहिए, इनको आयरन स्मिथ्स बोला गया। अब आयरन आया तो से ए वन क्वालिटी के रथ बनाए जाने लगे, शिप बनाए जाने लगे। शिप भी बनाना आता था, यहां पे लोग शिप भी बनाते थे। पहले तो बोट बनाते थे छोटी छोटी, अब और बड़े बोट्स बनाने लगे। ट्रेडिंग एक्टिविटीज हमको देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट क्योंकि मेटल आने लगा ना तो कॉइन्स का यूज भी देखने को मिलता है। यस, लेकिन कॉइन्स जो है, बट हमको कॉइन्स मिले नहीं लेटर vedic period में। जहां जहां हम जाते हैं वहां पे कॉइन्स का हमको, अ, जिक्र तो आता है, मतलब वेदों में जिक्र आता है लेटर vedic period में, लेकिन कॉइन्स मिले नहीं। आमतौर पे होता क्या है ना कि जैसे मान लीजिए किसी का जिक्र आया तो आप खोदोगे तो वो मिलना चाहिए ना, वो मिले नहीं। मॉडर्न एज में हमको मिलते हैं, मॉडर्न एज में, मॉडर्न पीरियड के कॉइन्स हमको अभी तक देखने को मिलते हैं। तो ये चीज है। अब वही है कि रिसोर्सेज इंक्रीज हो रहे थे। अब बलि जो है वो खाली एक कस्टमरी कंट्रीब्यूशन था। भाग जो था, भाग भी यहां पे जब अब जो उगाता था उसको कुछ पार्ट राजा को देना पड़ता था, जो कि वन बाई सिक्स या वन बाई टू होता था, आधा दो या फिर वन बाई सिक्स दो। शुल्क एक एडिशनल टैक्स था। भाग ओल्डेस्ट टैक्स था, याद रखिएगा, सबसे ओल्डेस्ट टैक्स। इससे पहले बलि था, बलि टैक्स नहीं था, बलि एक कंट्रीब्यूशन था, लेकिन अब बलि को रिप्लेस किया भाग ने, अब आपको टैक्स देना है, और उसके बाद फिर शुल्क भी आया। तो बलि, भाग, शुल्क, ये फुल फ्लेजेड टैक्स अभी तक, यानी कि प्रॉपर टैक्सेशन सिस्टम अभी तक डेवलप नहीं हुआ है, है ना। तो यही चीज है। अब इसी की वजह से अब लेटर vedic period में इनइक्वालिटीज भी देखने को मिलती है in the distribution of wealth. राजा तो अमीर होगा लेकिन बाकी लोग अमीर नहीं। इससे अर्ली vedic period में जो राजा के पास आता था वो बांट देता था, लेटर vedic period में नहीं ऐसा था। अब नया डायमेंशन आता है, सोसाइटी। किनशिप जो था वो basically it was the basis of social structure. Kinship मतलब खून का रिश्ता, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट था, सोशल रिलेशनशिप्स बड़े इंपॉर्टेंट रहते थे उस समय। तो मैन जो है, आदमी जो है, जिस क्लैन में था भाई वहीं से कास्टिज्म आया है, उसकी बड़ी पूजा कर, पूजा करता है। अर्ली vedic period की बात है, याद रखिएगा कि जितने भी पैरामीटर्स है उसको एक हम अर्ली vedic period में देखेंगे, एक हम लेटर vedic period में देखेंगे। तो अर्ली vedic period में तो सब कुछ बढ़िया था, ट्राइबल सोसाइटी थी और लोग काफी ज्यादा अवेयर थे। 1500 से 1000 वर्ण जो था आ, ये कलर को दर्शाता था, ठीक है। ऋग्वेद आर्यंस, आर्य वर्ण और दस दास वर्ण, नॉन आर्यंस के बारे में। दास जो थे, जो आर्यंस नहीं थे, नॉन आर्यंस, आर्यंस और नॉन आर्यंस, इनके बारे में बताता है। That's it, on the basis of colour. Aryans वो नोबेल क्लास के थे, गोरे थे, नॉन आर्यंस इतने गोरे नहीं थे। तो आर्यंस वर्ण जो थे, दे कंसिस्ट ऑफ ट्राइब्स, जिनको जन बोलते थे, तो वहीं से जनपद आया, ठीक है। ये आपको बता ही चुका हूं ये चीज। अब उस समय it was divided into group, group of people जिसको विश बोला जाता था। विश ग्राम में डिवाइडेड था भाई, कि गांव जो था, गांव के कलेक्शन को विश बोला जाता था और विश के कलेक्शन को जन बोला जाता था, जनपद बोला जाता था। तो कई बार क्या होता था, संग्राम होता था, गांव जो है, एक गांव और दूसरा गांव एक दूसरे से बढ़ जाता था। ग्राम जो है, अब फाइनली जो स्मॉलेस्ट यूनिट था वो था फैमिली, कुल। कुल बन, कुल एक ग्राम में, एक गांव में बहुत सारे कुल रहते थे, ये गांव मिलते थे, विश बनाते थे और इन्हीं का हेड था विशपति, ठीक है। और यही विश कलेक्ट होके बनाते थे जन, और यही जन जाते थे जहां पे सेटल होते थे उसको बोला जाता जनपद, और इन्हीं जन का एक होता था राजन, समझे आप। तो ये आप लिख लीजिएगा कि सबसे पहले कौन था, ऐसे आप नोट जब बनाए ना तो आप ऐसे लिख लीजिएगा कि सबसे पहले आता था कुल, कुल क्या था, फैमिली, और हेड ऑफ फैमिली होता था इसको बोला था कुलाप, बोला थे ब्रैकेट में लिखिए। फिर ये बनाते थे ग्राम, फिर ये बनाते थे विश, फिर ये बनाते थे विश जन, फिर जनपद, ऐसे लिख लीजिए, ऐसे बना लीजिए। अब इसमें ट्राइबल सोसाइटी तीन ग्रुप में डिवाइड। सबसे पहले तो प्रीस्ट, वॉरियर्स और लोग। फोर्थ डिवीजन को शूद्र बोला जाता था, ये end of the Rigvedic period में आया है। शूद्र पहली बार tenth book of the Rigvedic, देखिए ऋग्वेद में भी किताबें लिखी गई है ना, तो एक तो अर्ली vedic period की किताबें होगी और एक लेटर vedic period की किताबें हो गई। तो ये हमको लास्ट किताब में देखने को मिलता है, यानी कि लास्ट में लेटर vedic period में शूद्र आए, ठीक है। अब ये आप देख सकते हैं, जैसे भगवान ब्रह्म से बोला जाता ना, वर्ण सिस्टम आया, मुंह से आए ब्राह्मण, जो कि वो होते थे जो पुजारी, प्रीस्ट, एकेडमिक्स। फिर हाथ से निकले क्षत्रिय जो वॉरियर और किंग्स होते थे, थाई से निकले वैश्य जो कि पूरे शरीर को सपोर्ट देते थे, बिजनेस क्लास, और फीट से निकले सर्वेंट्स जिनको शूद्र बोला जाता था। ये आप देख सकते हैं गॉड्स, सबसे ऊपर भगवान, फिर ब्राह्मण, फिर क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो सबसे ज्यादा थे वैश्य जो कि विष से आए, mass of the tribal people, विष से वैश्य आया। वैश्य जो थे, देखिए उस समय कंट्रोल उनके पास था जो बिजनेस करते थे, तो बिजनेस वालों को बोला गया वैश्य। अब विष का बहुत जबरदस्त एक्सप्लॉइटेशन होता था, इसकी वजह से प्रिंसेस, राइज ऑफ प्रिंसेस और प्रीस्ट आए।
लेकिन अभी भी सोसाइटी जो थी वो ट्राइबल थी, अभी भी इक्वालिटी थी, अनइक्वालिटी हमको देखने को नहीं मिलती है। जो इंडस वैली सिविलाइजेशन से चला आ रहा था वही हमको लेटर vedic period, मतलब अर्ली vedic period में देखने को मिलता था। नॉन आर्यंस में दास, दासिस और पानीस आते थे, ठीक है। तो दास को दे वर कॉल्ड एज अवरत, जो कि अब देखिए दास कौन थे, दास थे जो नॉन आर्यंस थे, जो आर्यंस नहीं थे, ठीक है। अब जो आर्यंस, जो नॉन आर्यंस वो आर्यंस की बात क्यों मानेंगे? तो basically they do not obey the ordinances of God. Then Akratu, not following sacrifices. Then Anash, snub nosed, ये सब कौन थे? शूद्र। देखिए आर्यंस ने दा, आर्यंस ने दासों को जीत लिया और इन्हीं दासों को, दास बेसिकली नॉन आर्यंस थे, और इन्हीं दासों को दे वर ट्रांसफॉर्म्ड इनटू शूद्रास। अब ये शूद्रा का ये देख सकते हैं डिवीजन है, अव्रत जो कि ऑर्डिनेंसेस नहीं मानते थे, रूल्स नहीं मानते थे, अकृतु जो कि सैक्रिफाइसेस में विश्वास नहीं करते थे, मिद्रवाच, कृष्णवाच जो कि डार्क स्किन्ड थे, यही सब शूद्र थे। और काफी ज्यादा हॉस्टिलिटी थी, काफी दुश्मनी थी दासयुस और आर्यंस के बीच में। तो ये चीज थी, इसीलिए दास, अब आज तो दास मतलब नौकर, अब वैसे ओरिजिनली इसका नाम नौकर नहीं, इसका मतलब नौकर नहीं है। तो बहुत सारे स्लेव्स इन्हीं दास को, क्योंकि भाई जीत लिया तो दे वर बेसिकली स्लेव्स, और कई बार इन्हीं स्लेव्स को प्रीस्ट को दे दिया जाता था। अब आप देखिए कास्ट सिस्टम कहां से आ रहा है भाई, कोई रिलेशन ही नहीं है। लेटर vedic period में आप देख रहे हो भाई, यहां पे आर्यंस है, नोबेल पीपल है, उन्होंने क्या किया, जो उनसे मेल नहीं खाते, जो नॉन आर्यंस है उनको जीत लिया। अब उनको जीत लिया तो इन्होंने पुजारियों को देना शुरू कर दिया एज अ नौकर कि भाई तुम रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार वुमेन स्लेव्स थी डोमेस्टिक पर्पस के लिए, नौकरानियां जिसको बोलते थे। हालांकि स्लेव जो थे they were not use directly in agriculture, लेकिन बाकी प्रोडक्टिव एक्टिविटीज में यूज करते थे। अनटचेबिलिटी अभी तक सामने नहीं आई है, अच्छी बात है, अभी तक अर्ली vedic period में अनटचेबिलिटी हमको देखने को नहीं मिली है। गोत्र का कंसेप्ट भी अभी तक नहीं आया, सेम गांव गोत्र, क्या गोत्र है, सेम गांव से, तुम्हारे पूर्वज सेम गांव से, सेम गोत्र में शादी नहीं होती है, ठीक है। तो ये चीज है। लेटर vedic period में क्या, अब लेटर vedic period में चार वर्ण आ गए, ब्राह्मण, राज मतलब क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। अब यहां पे सैक्रिफाइसेस बढ़ने लगे। लेटर, लेटर vedic period में कबाड़ा कर, कर दिया सब। सोलह क्लासेस ऑफ प्रीस्ट की, पंडितों की हमको देखने को मिलती है। बाकी सारे प्रीस्ट को, पंडितों को, पुजारियों को इन्होंने ओवरकम कर लिया। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्लास हो गई, तो इसलिए ब्राह्मण सबसे ऊपर थे। कई बार ये राजाओं से भी, क्षत्रियों से भी कॉन्फ्लिक्ट में रहते थे, जो कि वॉरियर नोबल्स थे, कि हम बड़े हम बड़े।
अब यही दो अपर ऑर्डर्स जो थे, भले इन दोनों में कॉन्फ्लिक्ट थी, लेकिन जब लोअर ऑर्डर से डील करने के लिए बात आती तो ये यूनाइट हो जाते थे। लेटर vedic period में हम ये देखते हैं कि एक दूसरे से दोनों कोऑपरेट करने लगे। वैश्य जो थे उस समय कॉमन लोग थे, आम लोग थे, आम जनता थी। वैश्य बिजनेस वाले थे और शूद्र सबसे नीचे थे। कुछ वैश्य जो थे वो एज ए आर्टिजन काम करते थे, एग्रीकल्चर में काम करते थे। वैश्य ट्रेडिंग क्लास बन के उभरा। फिर उसके बाद वैश्य ओनली ट्राइब थी जो प्रेयर्स दे सकती थी लेटर वैदिक टाइम्स में, ठीक है। ब्राह्मण and Kshatriyas are also are also represented. वैश्य से जो ट्रिब्यूट कलेक्ट होता था ना, जो टैक्स इन्हीं कॉमन लोगों से वैश्य से लिया जाता था, वही क्षत्रियो और ब्राह्मण को दिया जाता था। तो जितने भी ये तीन हाई वर्ण हैं, इनका एक कॉमन फीचर था, इनको उपनयन जनेऊ जो होता है ना वो करना पड़ता था, सेक्रेड थ्रेड डालना पड़ता था, वैदिक मंत्र इनको प्योर किया जाता था। फोर्थ वर्ण को कुछ भी नहीं दिया जाता था, इनकी कोई सेक्रेड थ्रेड उपनयन नहीं होता था, कोई जनेऊ ये धारी नहीं कर सकते थे, ये गायत्री मंत्र को, वेदों को रिसाइट नहीं कर सकते थे। अगर ऐसा होता था तो उनको बहुत तगड़ी सजा दी जाती थी, पब्लिक प्लेसेस पे ये नहीं जा सकते थे। अब कुछ ऐसे सेक्शंस थे आर्टिजन्स के जो वर जो चैरियट मेकर, रथ मेकर थे, उनको हाई स्टेटस दिया जाता था, उनको सेक्रेड थ्रेड थ्रेड सेरेमनी उनकी होती थी, ठीक है। अब लेटर vedic period में गोत्र भी आ गया। गोत्र मतलब वही काउ पेन, जहां पे वो जग, वो जगह जहां से आपकी कैटल आती है, जहां पे होल क्लैन आपका रहता था। जैसे मान लीजिए कि कश्यप है, कश्यप गोत्र, तो कश्यप एक जगह पे रहते थे, आपके पूर्वज यानी कि एक ही हैं, ठीक है। तो कॉमन एंसेस्टर कौन है, इसीलिए सेम गोत्र में शादी नहीं होती है कि अच्छा तुम्हारा कॉमन एंसेस्टर भाई तो हम तो भाई बहन हुए, या कहीं रिश्ता निकल आएगा, सेम ब्लड में शादी नहीं होती है। तो इसीलिए तो इसीलिए एक्सोगैमी होने लगी कि अपने कुल से मतलब गोत्र से बाहर जाके होने लगी, ठीक है। फिर आश्रम आ गई यहाँ पे, यहाँ पे चार stages of life post Vedic period में। ब्रह्मचारी मतलब जब आप स्टूडेंट हो, गृहस्थ मतलब हाउस होल्डर, फिर वनप्रस्थ, सब छोड़ के आपको निकल जाना है, ठीक है। हाउस होल्ड मतलब वनप्रस्थ मतलब वही कि जैसे गृहस्थ के बाद आएगा वनप्रस्थ, कि थोड़ा टाइम आपको अलग रहना है, सोसाइटी से अलग रहना है, रिलीजियस चीजों को मतलब थोड़ा धार्मिक बनिए, स्पिरिचुअल बनिए, और आखिरी में संन्यास कि सब छोड़ के चले जाइए, आप इस दुनिया को रेनाउंस करके आप निकलिए, बस हो गया, आपने अपनी जिंदगी जी ली। तो तीन तो मेंशन है लेटर वैदिक टेक्स्ट में, लास्ट अभी तक अननोन है लेटर vedic period में। पोस्ट वैदिक टाइम में हमको ये देखने को मिलता है। वुमेन्स की पोजीशन क्या थी? अर्ली vedic period में वुमेन्स की अच्छी पोजीशन थी। आ, सोसाइटी पेट्रियार्कल थी, डॉटर्स का जो बर्थ था कि भाई बेटी पैदा ना हो, लेकिन एक बार जब ये बॉर्न होती थी, ऐसा नहीं है कि जब एक बार पैदा हो जाती थी तो इनको बहुत प्यार दिया जाता था, एजुकेशन भी इनको दी जाती थी। कुछ तो दे कंपोज्ड हिम्स और कुछ तो काफी ऊपर तक जाती थी, इनको काफी बड़ी रैंक मिलती थी। और लड़कियों की शादी तभी होती थी, मतलब 14-15 साल के बाद इनकी शादी होती थी। क्या बात है, इनको अच्छी खासी फ्रीडम थी, लव मैरिज कर सकती थी ये। Selection of husband early Vedic period इतना एडवांस था, आज से ज्यादा एडवांस। आज का जो हमारा जमाना वो लेटर vedic period से है। Status of women in Vedic period कमाल, बहुत अच्छी खासी फ्रीडम थी औरतों को। मोनोगैमी थी, पॉलीगैमी भी परमिटेड थी, लेकिन मोनोगैमी आप एक ही से ही शादी करेंगे, ठीक है, तो ये चीज है। अच्छा, नियोग क्या है? नियोग विडो रिमैरिज थी। नियोग दोबारा नया योग, ठीक है। यहां पे अगर मान लो कि अगर आ, कोई औरत है, उसका पति मर गया, उसका बच्चा नहीं है, तो अपने पति के भाई से शादी कर लेगी। क्यों? ताकि उसको बच्चे पैदा करने। इससे कोई इसको गलत नहीं समझा जाता था। क्या बात है। तो वुमेन्स की जो पोजीशन थी वो काफी ऊपर थी, they had honour in the household. भाई सभाओं में जाती थी, औरतों को परमिशन थी कि आप आओ, रिलीजियस ऑफरिंग्स देती थी, तो औरतें अलग नहीं थी। ये बहुत बड़ी बात है। लेटर vedic period में सब गड़बड़ हो गया, औरतों की पोजीशन डिक्लाइन हुई और अब सोशल स्ट्रेटिफिकेशन भी होने लगा। अब मेल और फीमेल आ गया, जेंडर जेंडर इक्वालिटी गई भाड़ में। तो अब जो अगर लड़की पैदा होती थी उसके बर्थ को वेलकम नहीं किया जाता था। उपनयन सेरेमनी जो थी वो लड़कियों के लिए नहीं थी। अब यहां पे लड़कियों को एजुकेशन भी डिनाई की गई। जो vedic period में था औरतों की स्थिति, उसको आप उल्टी कर दीजिए, तो ये चीज है। हालांकि हम गार्गी को देखते हैं, स्कॉलरली वुमेन गार्गी, मैत्रेय, कात्यायनी, ठीक है, स्टिल हम इनको देखते हैं। ये वो औरतें थी जिन्होंने एजुकेशन ली। अब जो पहले रिलीजियस सेरेमनी औरतें परफॉर्म करती थी, अब यही पंडित परफॉर्म करने लगे, क्योंकि वर्ण सिस्टम आ गया ना। तो बेसिकली अब आपको, क्योंकि अब आपकी जरूरत ही क्या असेंबली में आने की, सब तो पंडित ही कर रहे, तो आप निकलो यहां से। रिलीजन की बात करें, अर्ली वैदिक रिलीजन, देखिए अगर हम हमको यहाँ पे 33 वैदिक गॉड्स देखने को मिलते हैं, जिसमें जिसको तीन ग्रुप्स में बांटा गया है, यूनिवर्स, टेरेस्ट्रियल और एटमॉस्फेरिक और सेलेस्टियल। तो ये तीन ग्रुप्स हमको देखने को मिलते हैं। तो यानी कि नेचर की पूजा, पूजा जैसे sun, wind, rain, lightning, storms, rivers, इनकी पूजा की जाती थी। वैदिक कॉम्पोजिशन जो होते थे वो बड़े इंपॉर्टेंट होते थे। ये जो मंत्र पढ़े जाते थे ये जिंदगी देते थे, ये एक तरीके से ट्रिब्यूट होता था नेचर को।
तो हवन होता था। हवन इन्हीं वैदिक, ये जो वैदिक लोग होते थे, ये इन्हीं भगवान को, जैसे अगर इंद्रदेव को बारिश लानी है तो उसके लिए हवन होता था अलग, वो किया जाता था, ठीक है। और इसको बोलते थे यज्ञ। It is the act of offering havi into fire. समझ गए आप? अब यही ऑफरिंग्स होती थी हावी। तो यज्ञ जो राइट्स होते थे वर वेरी सिंपल, लेकिन बाद में it became harder and harder and harder later Vedic period में, क्योंकि अब प्रीस्ट की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा, मतलब प्रीस्ट अब बहुत, पंडित जो है वो इंपॉर्टेंट फिगर बना। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट वैदिक गॉड्स हैं वो है इंद्र, सबसे इंपॉर्टेंट ऋग्वैदिक गॉड। ढाई सौ हिम्स इनको डिवोट किए गए हैं। इन्हीं को पुरंदर बोला जाता था, ब्रेकर ऑफ फोर्ट्स। ये वॉरलॉर्ड थे, रेन गॉड थे, यही बारिश करवाते थे, है ना। तो जो डीमन था वृत, उसके ऊपर इन्होंने विक्ट्री पाई थी और पानी निकाला था। शताक्रत, जितेंद्र, मेघवन, सोमप, ये सब नामों से इंद्र को जाना जाता था। देन अग्नि, ये सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट गॉड थे। दो सौ हिम्स इनको डिवोट किए गए हैं, है ना। और ये इंटरमीडिएटरी थे, मीडिएटरी थे। भगवान मतलब लोगों की बात अगर भगवान तक पहुंचानी है, देवता तक पहुंचानी, तो वो अग्नि थे। तो इसीलिए जो हिम्स होते थे, जो यज्ञ होते थे ना, हवन जो होता है वो अग्नि में ही, जो आप ऑफरिंग्स देते हैं वो अग्नि में ही देते हैं, क्योंकि वो आपकी बात भगवान तक पहुंचाते हैं, ठीक है। तो ये चीज है। तो अग्नि जो है, it is the priest of the gods. भगवान के पंडित था अग्नि, भगवान तक चीजें पहुंचाता था, ठीक है। अब तीन फॉर्म्स थे अग्नि के, एक तो टेरेस्ट्रियल, एक एटमॉस्फेरिक और एक सेलेस्टियल। टेरेस्ट्रियल मतलब जो हम बना रहे हैं, जो हम अग्नि दे रहे हैं। एटमॉस्फेरिक जैसे बिजली कड़की, और सेलेस्टियल मतलब जो सूरज है। ये तीन, इसीलिए इनकी पूजा की जाती थी। वरुण ये तीसरे थे, ये हवा को बताते थे। वायुपुत्र Hanuman, he was, he was the personification of water. Her gods इनको ओबे करते थे, इनके ऑर्डर्स को कोई भी डिनाई नहीं कर सकता था। Then Som was the god of plants, and Som जो थी वो ड्रिंक होती थी, ये वरुण के ही नाम पे पी जाती थी, शराब। तो ये आप देख सकते हैं, Yama, Shani, Brahma, Vishnu, Shiv, Shakti, Indra. Then there is Maruti, Aditi, Aryani, Nirriti, Usha, ये सब आप देख सकते हैं। सोलर फेनोमेना पांच तरीके, सूर्य, मित्र, सवित, पुशन और विष्णु, इनकी पूजा हम करते थे। ये सोलर फेनोमेना थे। तो सोलर फेनोमेना को पांच तरीके से हम पूछते थे और हर एक के लिए एक मंत्र था। ऋग्वैदिक जो थे, they did not worship gods. ये ऐसा नहीं कि स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट के लिए करते थे कि अरे हमको स्पिरिचुअल, हम स्पिरिचुअल हो जाएंगे। जैसे आज होता है ना कि आप प्रेयर करो, आप मंत्र पढ़ो, स्पिरिचुअल हो गया, आपके अंदर की आत्मा जागेगी। लेकिन उस समय जो मंत्र डाले जाते थे वो खाली दुखों को खत्म करने के लिए, जैसे सूखा पड़ गया तो इंद्र की पूजा कर ली, ढाई सौ मंत्र पढ़ दिए इंद्र के तो पानी बरस गया।
ये बेसिकली प्रजा, प्रजा कौन थी? चिल, बच्चे और जो भी सारे पशु, कैटल, फूड, वेल्थ, इन सब के लिए ये होता था। तो ये आप देख सकते हो, कॉपरनिकस से पहले ही हमने सब कुछ खोज लिया था, क्या बात है। <laughs> इंद्र और अग्नि लेटर vedic period में इन्होंने अपना इंपॉर्टेंस खो दिया। प्रजापति जो कि क्रिएटर था वो सुप्रीम पोजीशन था, प्रजापति भाई राजा होता था। लेटर vedic period में ये हुआ। रुद्र जो है वो माइनर गॉड थे ऋग्वैदिक पीरियड में, वो बहुत इंपॉर्टेंट, uh, फिगर बने। विष्णु बहुत इंपॉर्टेंट बने, प्रिजर्वर, और ब्रह्म। तो Brahma, Vishnu, Mahesh later Vedic period में आपके आने शुरू हुए। पूषण वो थे जो कि हु लुक्ड आफ्टर द कैटल, और ये गॉड ऑफ द शूद्रास थे, जो शूद्र थे वो पूषण की पूजा करते थे, ठीक है, ये चीज। अब यही है कि लोग उस समय मटेरियलिस्टिक थे, थोड़ा सा मटेरियल के लिए पूजा करते थे, लेकिन जो सैक्रिफाइसेस थी वो बोथ डोमेस्टिक और पब्लिक थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती गई। अब सैक्रिफाइसेस में किलिंग ऑफ एनिमल, बलि भी दी जाती थी, और बलि इस समय प्रेयर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई थी कि जानवरों को मार के चढ़ाओ भगवान को, इससे हमको वेल्थ आएगी, है ना। तो ये चीज है। सैक्रिफाइस, जो सैक्रिफाइस देता था उसको बोला था यजमाना, और जो बलि जिसकी चढ़ाई जाती थी उसको बोला था तो गोगना। ब्राह्मण्स को काफी दक्षिणा दी जाती थी, गाय, सोना, कपड़ा, घोड़ा, सब कुछ इनको दिया जाता था। शतपथ ब्राह्मण जो थे, अश्वमेध sacrifice, north east west south, अश्वमेध समझते हो ना, ये पुजारी करता था तो एक घोड़े को बहुत अच्छे से सजा दिया जाता था। अब वो घोड़ा जहां से जाता था, जहां से जाता था वो एरिया उनका, और अगर किसी ने उसको, उस घोड़े को रोक लिया तो उसको राजा से युद्ध करना पड़ता था। ऐसा तो जब ऐसा होता था तो खूब जो लैंड होता था, भू होता था, वो पुजारियों को दिया जाता था। अब लेटर वैदिक, vedic period खत्म होते होते प्रीस्ट के खिलाफ बहुत ज्यादा कि यार ये तो बहुत डोमिनेट कर रहे हैं, गलत है, ऐसा कैसे, क्योंकि हालत बहुत बुरी हो चुकी थी दोस्तों इस समय, समझ रहे हो आप। तो ये चीज है। अब इसके बाद वाली, इसके बाद क्या हुआ, vedic period के बाद क्या हुआ, महाजनपद और बाकी चीजों की बात हम कल करेंगे। तो फिलहाल हम प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज देखते हैं। बताओ, Vedas are also known as Shrut region. Vedas मतलब Vedas are also, also known as Shruti, ये श्रुत नहीं है, reason. Vedas have been passed on from one generation to another through verbal transmission. दोनों ही सही है, एसर्शन भी करेक्ट है, रीजन भी करेक्ट है। भाई श्रुति क्या होता है, आप बोल बोल के बताते हो ना, सो इट इज फॉर्म, मतलब it is passed on one generation to another through verbal transmission. अब ये बताओ कि इसमें कौन सा करेक्ट है। अब ओरिजिन ऑफ Indian music has been depicted from Samaveda. वेद चार है ना, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो जो म्यूजिक का ओरिजिन है वो सामवेद से आया, बिल्कुल सही बात है, म्यूजिक सामवेद से ही आया है। सभा एंड समिति, ये ट्विन डॉटर्स हैं प्रजापति ऋग्वेद, ये भी बिल्कुल सही है, ये शायद ये इसमें है नहीं लेकिन ये बिल्कुल सही बात है। Kshatriya precedence over Brahmanas is depicted from earth, गलत बात है, सबसे ऊपर ब्राह्मणस थे उसके बाद क्षत्रिय थे, क्षत्रिय पहले नहीं थे। So 1 and 2 is the correct answer. Which one of the following Upanishad of the Rigveda, इसमें से कौन सा उपनिषद है? Aitareya Upanishad, D is the correct answer. Which of the following mandal is completed devote, completely devoted to Vedic god Som? मुझे नहीं पता इसका आंसर, नाइन्थ है शायद, हाँ नाइन्थ ही है, क्या बात है, है ना। ये रट्टाफिकेशन वाला थोड़ा क्वेश्चन है। Consider the following statement and mark the option which is correct. Upaveda of the Rigveda is Yajurveda. Rigveda भी डिवाइड है ना, तो जो उपवेद है वो है यजुर्वेद, बिल्कुल सही बात है ये। Shatapatha Brahmana related to Yajurveda is the lengthiest. देखिए वेद जो है वो ब्राह्मणस में डिवाइडेड है, ठीक है, तो जो शतपथ ब्राह्मण है वो यजुर्वेद का सबसे लेंदिएस्ट है, बिल्कुल सही, हाँ ये भी बिल्कुल सही है। Samaveda contains hymns sung by particular type of priest known as Udgatri, ये भी बिल्कुल सही बात है। जो सामवेद के जो भजन थे, मतलब जो हिम्स थे, वो जो पंडित गाता था उसको उद्गात्री बोला जाता था, बिल्कुल सही है। उपवेद ऑफ सामवेद इज अध्वर्यु, मुझे नहीं पता, इसमें कंफ्यूजन है, तो फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड मुझे लग रहे हैं, तो यही है। बताओ how many types of text are found in Yajurveda? Correct answer is 2। Which of the following are called Vedanta? अरे यार बहुत आसान है, उपनिषद, उपनिषद को भी वेदांत बोला जाता है। Which of the following is the oldest Upanishad? Taittiriya Upanishad, याद रखना। नहीं अरे सॉरी, बृहदारण्यक उपनिषद तो तैत्तिरीय नहीं है। Who had declared Sapta Saindhav region as the origin of Aryans? किसने सप्त सैधव रीजन जो है बोला कि वो ओरिजिन ऑफ आर्यंस है? द करेक्ट आंसर इज दोनों ही ने बोला था, संपूर्णानंद एंड एसी दास, ठीक है, सो दोनों ही ने बोला था ये। What was the name of the tax used to collect by the king? क्या यार, Bali, A is the correct answer, अभी तो बताया मैंने। Who are the most worshipped gods in Vedic age? बताओ सबसे ज्यादा किसकी वर्शिप की जाती थी? तो द करेक्ट आंसर इज इंद्र की तो की जाती थी and Varun, so C is the correct answer, Indra and Varun. Which of the following metal were introduced in the Vedic age?
आयरन, आयरन याद रखना ए। अच्छा कॉपर, अच्छा ठीक है, मैं लेटर vedic period में कंफ्यूज कर गया। कॉपर आया था फिर आयरन आया था, so B is the correct answer. What was the main difference between the Indus Valley Civilization and Vedic Civilization? Indus Valley Civilization was urban, whereas Vedic Civilization was rural. बिल्कुल सही बात है, यही तो मेन डिफरेंस है यार। इंडस वैली सिविलाइजेशन भाई शहर से रिलेटेड था, Vedic Civilization आपने देखा ना गांव में उसमें ज्यादा फोकस था। So A is the correct answer, यही मेन डिफरेंस है। Gayatri Mantra content in Rigveda is dedicated to which deity? Savitri. Yes. Rigveda is divided into 10 books, Mandal. Which one are the oldest? C. Second से seventh, ये oldest है। Which of the following statement are not correct? Rigvedic people believed in primitive animism. Primitive animism में तो ये believe नहीं करते थे। uh, नहीं नहीं, ये believe करते थे, sorry sorry, है ना। Rigvedic women were highly respected, ये बिल्कुल सही बात है, तो है ही है। Most of the religious ceremony were considered incomplete, बिल्कुल सही बात है। Rigvedic womens they were highly respected, बहुत रिस्पेक्ट की जाती थी। Later Vedic period use painted grey ware pottery, ये भी बिल्कुल सही बात है। Rigvedic Aryans were by and large urban people, गलत है। Indus valley civilization urban people थे। The most important source of Vedic civilization is Vedas, एकदम सही बात है। Vedas are neither individual religious work nor a collection of defined numbers of book at a time, absolutely correct. Mahabharata and Ramayana are great epics, तीनों सही है। होफ, तो चैप्टर 3 इज कंप्लीटेड। कल हम चैप्टर 4 की बात करेंगे, इसके बाद क्या हुआ और कुछ मेंस के सवाल भी लेंगे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.